हाय स्टूडेंट, GIT का ऑनलाइन क्लास में आप लोग का स्वागत है। और आज की क्लास में सीखने वाले हैं किसी भी फ़ाइल या फोल्डर पे कैसे पासवर्ड लगाते हैं और पासवर्ड लगाने के बाद से उसका उपयोग कैसे करते हैं और फिर से उस पासवर्ड को अगर हटाना है, रिमूव करना है तो रिमूव कैसे करते हैं, वो आज की क्लास में एक एक करके स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, समझेंगे और समझेंगे। तो चलिए देखते हैं इसको, क्या इसका स्टेप है। तो चलिए इसके लिए स्टेप देखते हैं। सभी लोग ध्यान दो। देखो कल हमने हाइड करना बताया था ना, और आज हम लोग सीखने वाले हैं कि अगर इस फोल्डर पे और इस फ़ाइल पे लॉक लगाना हो, ठीक है, और पासवर्ड के माध्यम से जब चाहे उसको एक्सेस करना, ओपन करना, तो वहाँ पे पासवर्ड मांगा जाए तब कोई पर्सन एक्सेस कर सके, या मैं भी एक्सेस करना चाहता हूँ, उसका इस्तेमाल करना चाहता हूँ, तो जैसे क्लिक करूँ वहाँ पे पासवर्ड मांगे, और जब तक हम पासवर्ड न डालें तब तक हमारा वो डॉक्यूमेंट्स ओपन ना हो कि हमने क्या बनाया है या कौन सा इमेजेज है, मतलब जो भी डाटा है उसको हम लोग और सिक्योर कर सकते हैं पासवर्ड के माध्यम से। और बहुत ही सिंपल तरीका है, आसानी तरीके से हो जाएगा। कल थोड़ा सा लंबा सा टॉपिक था, ठीक है, स्टेप लंबा था, बस थोड़ा सा आपको दिक्कत कर रहे थे, कहीं ना कहीं स्पेस छोड़ दे रहे थे, कहीं ना कहीं आपने इन्वर्टेड कॉमा सिंगल सिंगल दो बार दिए होगी इसलिए नहीं काम करता होगा। कई लोग चालाकी भी किए थे, इन्वर्टेड कॉमा में दो बार लगाए थे, सिंगल फिर से सिंगल डबल हो गया, सिंगल सिंगल डबल हो गया, तो काम नहीं करता, ठीक है। तो वह थोड़ा बहुत दिक्कत था, इसलिए चलते नहीं हो पा रहा था। चलिए आज देखते हैं, बहुत सिंपल तरीका, आसानी तरीके से कर ले जाओगे आप लोग। इसके लिए सबसे पहले आपको देखो यह फोटो दिख रहा है, इसमें इतने फोटो हैं, इसमें प्रेजेंट में दिखाई भी दे रहा है। अगर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे शो भी हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? चलिए अब मैं सोच रहा हूँ जितने फोटो हैं जब तक मैं पासवर्ड ना डालूं तब तक ओपन ना हो और हम उसको देख ना सके या दूसरा कोई देख ना सके, इसके लिए हमको पासवर्ड लगाना पड़ेगा। अब पासवर्ड लगाने का बहुत सा सिंपल प्रोसेस है, क्या है, तो सबसे पहले आप करिए उस पे क्लिक, और क्लिक करके करिए आप राइट क्लिक। क्या करना है, क्लिक, राइट क्लिक, और यहीं पे एक ऑप्शन आपका दिखाई देगा ऐड टू अर्चीव दिख रहा ना आपको? यहाँ पे मतलब इसी के सहारे हम लोग क्या करेंगे? Password लगाएँगे। तो कई लोग के Computer में कभी कभी शो नहीं होगा तो परेशान मत होना, ठीक है? आप किसी दूसरे Computer बैठ जाना किसी किसी में ऐसा हो जाता है, जब शो नहीं होता है, उसमें विनरार इंस्टॉल नहीं होता है तो मैक्सिमम लोगों का ऑप्शन आएगा ऐड टू अर्चीव तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, फिर से राइट क्लिक, फिर से क्लिक करेंगे। मतलब तुम लोग दो बार मत करना, मेरे साथ आया है दो बार तो दो बार मैंने किया है, ठीक है, आपका एक ही बार में आ जाएगा। इस सिस्टम से थोड़ा बहुत इशू है। अब यहाँ पे आएँगे कहाँ पे, या पहले देखो इसमें क्या क्या बताया जा रहा है, समझने की कोशिश करना। जैसे मैंने ऐड टू अचीव किया ना, ये बता रहा है कि फ़ोटो नाम से सेव है और यह विनरार फ़ाइल है और अर्चीव फॉर्मेट भी देखो, दो फॉर्मेट आता है इसका, एक आर ए आर जिसे बोलते हैं विनरार और एक जिप फ़ाइल। ज्यादातर जो भी फोल्डर होते हैं, फ़ाइल होते हैं, दो ही बन के आता है। मैक्सिमम लोग इसी का इस्तेमाल करते हैं। तो चलो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, एडवांस पे आते हैं। और जैसे हम एडवांस पे आएँगे ना, यहीं पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, Set password, बस इसी पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे पूछा जाता है इंटर Password, तो ये हम Password डाल देंगे। फिर से री इंटर Password, यहाँ भी Password डाल देंगे वही सेम। और आपको शो करके देखना तो यहाँ शो करके देख सकते हैं गलत या सही है। अगर आपको विश्वास है खुद हमने सही डाला तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे शो हो जाएगा। कर दूं? चलो आ रहा है ना यहाँ पे। फिर से यहाँ पे क्या करूंगा, अनचेक कर दूंगा और उसके बाद से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद फिर से हमको ओके करना है। अब देखो होगा क्या, जैसे हमने ओके किया ना, तो जो जिस फ़ोटो पे हमने Password लगाया, तो देखो उस फ़ोटो पे देखो वैसे नॉर्मली शो हो रहा है, Password लगा नहीं है, लेकिन इसी के जैसा एक और फोल्डर क्रिएट हो गया। कहाँ पे? तो देखो एक फ़ोटो यहाँ पे दिख रहा है और एक बगल में यहाँ पे देखो दूसरे नंबर पे फ़ोटो दिख रहा है। मतलब सेम इसी के जैसा एक और फोल्डर क्रिएट हो गया, लेकिन यह वाला है नॉर्मल और यह वाला Password प्रोटेक्टेड। मतलब इस क्या है जी, आइकन भी चेंज हो जाएगा और प्लस ये नॉर्मल यहाँ पे फोल्डर दिखाई देगा और यहाँ पे विनरोल फ़ाइल दिखाई देगा। अब यहाँ पे जैसे डबल क्लिक करूँगा और ओके करूँगा, अब फ़ोटो पर जाऊँगा, ये सब फ़ोटो देखो दिख रहा है। लेकिन क्या है इसके अंदर ये दिखाई नहीं दे रहा है। अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, यही नॉर्मल वाले पे तो पहले शो हो गया क्या है। और डबल क्लिक करके ऐसे ओपन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा संभव नहीं है। जैसे डबल क्लिक करेंगे, फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और किसी एक पे क्लिक कर देता हूँ, तुरंत पूछेगा इंटर पासवर्ड। अब मालूम पासवर्ड गलती डाल दिए तब नहीं खुलेगा। क्या करना होगा आपको? सही वाला पासवर्ड, तीन अंक का भी पासवर्ड डाल देना ही खुलेगा, मतलब वही पासवर्ड डालना होगा आपको। ठीक है, क्या डालें? चलिए ठीक है, बहुत अच्छा, ओके। अब ऐसा नहीं कि एक पे लगा है, सब पे लग गया एक बार में। अगर एक कोई फ़ाइल आता तो अगर मान लो हमारा लगभग छह सात पिक्चर है तो सात बार लगाना पड़ता, और एक फोल्डर में लगा दिए तो एक बार में लग गया। चाहते तो अलग अलग भी लगा सकते, लेकिन लंबा प्रोसेस होता, कोई मतलब नहीं है। चलो इसमें पांचवा नंबर ओपन करते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, डबल क्लिक। इसमें भी पासवर्ड मांग रहा है, जब तक पासवर्ड डालेंगे नहीं तब तक ओपन होगा नहीं। हो रहा है? बोलो। आप कहोगे सर कोई यहाँ पे जाएगा ही नहीं किसको ओपन करे, क्योंकि बिना पासवर्ड वाला यहीं पे पड़ा हुआ है। बोलो, अब किसको शौक है कि यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करके पासवर्ड लगाए जब यहाँ पे दिख ही रहा है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको? राइट क्लिक करना पड़ेगा और इसको डिलीट करना पड़ेगा। यहाँ से भी डिलीट करना होगा, और जब डिलीट करते हैं तो बाय डिफॉल्ट कहाँ चला जाता है? रिसाइकल बिन में। मतलब कोई भी यहाँ से फ़ाइल या फोल्डर डिलीट करते हैं तो डिलीट तो हो जाता वहाँ से, लेकिन जंप करके वो चला जाता कहाँ पे? रिसाइकल बिन में। और यहाँ से अगर हम चाहते हैं उसको हटा दें तो यहाँ से भी हटा सकते हैं, और इनकेस गलती से हमने हटा दिया था, लाना है तो ला भी सकते हैं। दिख रहा है यहाँ पे है कि नहीं है? जब यहाँ पे क्लिक करूँगा और राइट क्लिक करूँगा तो देखो ऑप्शन दिया है, रिस्टोर कर लो फिर से आ जाएगा, या कट करके कहीं पेस्ट कर दो, या आप डिलीट कर दो, या इसका प्रॉपर्टी देख लो। बोला ना सर कुछ नहीं करना, डिलीट। फिर से देखो मैसेज आ गया, are you sure you want to permanently delete this folder? हम बोले यस सर। अब परमानेंटली डिलीट हो गया। अब हमारा ना यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ना हमारा डेस्कटॉप पे दिखाई दे रहा है। तो ज़ाहिर सी बात इसका इस्तेमाल करना है तो चाहे मैं इस्तेमाल करूँ चाहे अदर कोई आए, इस पे क्लिक करना पड़ेगा, फिर ओपन करना पड़ेगा, पासवर्ड डालना पड़ेगा, तभी ओपन होगा, नहीं तो ओपन नहीं।
समझ बात है आपको? बोलो, कर ले जाओगे। बहुत पासवर्ड लगाने के बाद स्टेप क्या है, किसको डिलीट करना होगा, किसको रखना होगा और क्या इसके स्टेप है। चलिए अब सेकेंड हम सीखने वाले हैं Remove Password. अगर सपोज मान लो हमने बना तो दिया, लेकिन मुझे लग रहा है दो चार दस दिन के बाद ये पासवर्ड भूल जाएगा, या मुझे नहीं रखना, अब उतना डर नहीं है, डाटा हमारा सिक्योर है, अब कोई डिलीट करने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है और प्रेजेंट टाइम में कोई भी चला सकता है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करोगे, एक तो तरीका है कि आप वैसा फिर से फाइल क्रिएट करो, और नहीं तो सिंपल है उसी को रिमूव कर दो और रिमूव करके एक नया फोल्डर क्रिएट कर लो, एक नया फाइल क्रिएट कर लो विदाउट पासवर्ड का। तो ध्यान देना, सिंपल है। अब जो पासवर्ड वाला है उसी से विदाउट पासवर्ड वाला हमको फोल्डर जनरेट करना लाना है। अब देखो ऐसा नहीं है कि यहाँ से हट जाएगा, यहाँ से कोई तरीका नहीं हटा सकते, लेकिन इसी से हम लोग एक विदाउट पासवर्ड वाला फोल्डर जनरेट कर सकते हैं। जैसे बिना पासवर्ड वाले से पासवर्ड वाला जनरेट किए थे, आज हम पासवर्ड वाले से विदाउट पासवर्ड वाला फोल्डर जनरेट कर सकते हैं। लेकिन इतना तो पता है ना कि पासवर्ड अगर चेंज करना है या हटाना है तो पुराना पासवर्ड आपको याद होना चाहिए, तभी हटेगा। तो सेम इसमें भी यही प्रोसेस है, नहीं तो कोई भी जाके हटा लेगा और उसका इस्तेमाल कर लेगा। तो अगर विदाउट पासवर्ड वाला फोल्डर चाहिए तो पुराना वाला पासवर्ड याद होना चाहिए, तभी वो रिमूव होगा और तभी विदाउट पासवर्ड एक फोल्डर बन के आएगा। अगर पुराना वाला पासवर्ड भूल गया है तो समझ आप भी भूल जाना इसको, वो मिलने वाला नहीं। नहीं, सब फॉरगेट वाला जुगाड़ कोई नहीं, ठीक है, सोच समझ के लगाना है, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा, कुछ ऐसा लगाओ जो भूले मत, हर जगह फॉरगेट से काम नहीं चलेगा। चलिए चलो इसी को मैं हटाना चाहता हूं, ये तो रहेगा ही रहेगा, एक ही का बिना विदाउट पासवर्ड वाला जनरेट करना चाहते हैं तो इस पे राइट क्लिक करूंगा इस बार फिर से, और देखो इसमें कहीं ऑप्शन दिख रहा है जी, जो अभी मैंने ओपन किया राइट क्लिक करके टू अचीव किया तो नहीं दिख रहा है। कहाँ दिख रहा है जी, कह रहे हो इसमें नहीं दिखाई दे रहा, क्यों? और लेकिन यहाँ पे जो मैं आ रहा हूँ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से इस पे पासवर्ड जनरेट करना है, लेकिन ये पासवर्ड पहले से प्रोटेक्टेड है, इसलिए ऑप्शन हाइड है, गायब हो गया है, नहीं दिखाई दे रहा है। तो चलो हमको लाना है, इसके लिए सिंपल तरीका है, क्लिक करेंगे और इस बार हम आएंगे एक्सट्रैक्ट टू फोटो, मतलब इसको हम लोग एक्सट्रैक्ट करके और इसी के जैसा एक और फोटो के नाम से फोल्डर बनाना, ठीक है, लेकिन वो ऐसा फोल्डर हो जो बिना पासवर्ड का हो। तो बस हम बस सिंपल है, वो नाम चूज कर लेंगे। देखो यहाँ पे लिखा है एक्सट्रैक्ट फाइल, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हेयर और एक्सट्रैक्ट टू फोटो, तो तीनों में फर्क है, ठीक है। तो जिस नाम से वो फोटो या डॉक्यूमेंट्स होगा वो नाम चूज करेंगे और उसके बाद से उस पर क्लिक करेंगे।
अब क्लिक करने के बाद हमारा दो बार में होगा, ठीक है, तुम लोग का ऐसा नहीं होगा, क्लिक करिए। और उसके बाद से यहाँ पे आएँगे, पूछेगा इंटर पासवर्ड, तो पुराना वाला पासवर्ड डालते ही, ठीक है, यहाँ नहीं, यहाँ से नहीं हटेगा, एक और फोल्डर ऐसा जनरेट हो जाएगा, खोजना पड़ेगा, मतलब डेस्कटॉप पे ही मिल जाएगा। तो आता हूँ और पुराना वाला पासवर्ड डालता हूँ, गलत डालोगे तो नहीं होने वाला है। खोजो कहीं दिख रहा है जी, या फर्स्ट में या लास्ट में आया। अब देखो यहाँ पे क्लिक करता हूँ, सारा शो हो रहा है, बिना पासवर्ड वाला आ गया, लेकिन ये भी अभी पासवर्ड इस पे लगा ही है, तो उससे लगाया था डिलीट कर दिया था, अब जिसे लगाया उसे नॉर्मल ला दिया। अब इसका कोई रूल नहीं है, नहीं चाहता हूं तो राइट क्लिक करके डिलीट कर दूंगा। अब अब तुम्हारी जरूरत नहीं है। हाँ तो रिसाइकल बिन से भी डिलीट कर देंगे। बताएं वो शिफ्ट प्लस क्या दबाओगे जी, कहाँ गया? हम्म, हो जाएगा बाबू, कर ले जाएंगे। चलिए लिख लीजिए इसको।